हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं साधना पांडे मार्गदर्शन पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं बात करूँगी कि शाम को जो घर के मुख्य दरवाजे पे दीपक रखा जाता है, वह दीपक किस प्रकार रखें कि वो चमत्कारी रूप से माँ लक्ष्मी को आपके घर में आकर्षित कर सके। उससे भी बड़ा सवाल कि दीपक दरवाजे की किस तरफ रखना उचित होता है। शास्त्रों में क्या विधि है दरवाजे के पास दीपक रखने का महत्व तो आप सभी जानते हैं। बहुत सारी वीडियो में मैं आपको बता चुकी हूँ कि घर के मुख्य द्वार यानी दहलीज, चौखट जो भी कह लीजिए, उस पर दीपक रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसी से आपके घर में सुख और समृद्धि आती है। तो दीपक रखने का नियम कौन सा है ये जानना आपको बहुत ज़रूरी है। घर के मुख्य दरवाजे पे दीपक आपको किस तेल का रखना है, बाती किस प्रकार की रखनी है, दीपक कैसा रखना है, दरवाजे के दाहिनी या बाईं तरफ रखना है, तो जो संपूर्ण जानकारी है दीपक से जुड़ी हुई वो आपको इस वीडियो में प्राप्त होगी। यदि आपको वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक अवश्य करें, क्योंकि आपके लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करते हैं कि आप लोगों के लिए ऐसी ही ज्ञानवर्धक और एकदम शास्त्रोक्त जो जानकारी है वो लेकर आऊँ। तो वो आपके लिए एक लाइक बटन होंगे, लेकिन मेरे लिए बहुत बड़ी प्रेरणा है, जो कि मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि आप सभी को अच्छी तरह समझ में आ जाए। जितना मेरा सामर्थ्य है उसके अनुसार पूरी कोशिश मेरी लगातार जारी रहती है। तो देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि मुख्य दरवाजे पे दीपक जलाना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको कई वीडियो में बता चुकी हूँ कि घर में संध्या के समय कम से कम तीन दीपक तो जलना ही जलना चाहिए। सबसे पहला दीपक होता है आपके घर के मंदिर का दीपक। घर के मंदिर में एक दीपक अवश्य जलना चाहिए। घर के मंदिर में जो दीपक जलाएं आप, वह तिल के तेल का जला सकते हैं या फिर देसी घी का जला सकते हैं, तो जो आपका सामर्थ्य हो उस अनुसार जलाएं। रही बात सरसों के तेल की, तो देखिए सरसों का तेल, सरसों के तेल का दीपक जो है वह शनिदेव को जलता है, भैरव मंदिर में जलता है, पीपल वृक्ष के नीचे जलता है। बाकी स्थानों पे जो हमारे देवी या देवता होते हैं उनको या तो तिल के तेल का दीपक जलता है या फिर घी का दीपक जलता है। तो जो आपको लगे उचित उसी अनुसार करें, क्योंकि सरसों का तेल जैसे कि दुर्गा जी के लिए नहीं चढ़ता है, तो सभी देवताओं के लिए लगभग सरसों का तेल जो है वह वर्जित ही है, इसलिए तिल का तेल सर्वोत्तम होता है। प्रतिदिन दीपक जलाने में तिल का तेल प्रयोग करें और तिल के तेल के प्रयोग से माँ लक्ष्मी की कृपा बरसती ही बरसती है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि घी नहीं है तो माँ लक्ष्मी की कृपा नहीं आती है, ऐसा कुछ नहीं होता है। जो आपकी सामर्थ्य है उसके अनुसार जलाएं। शास्त्रों में जहाँ घी का वर्णन है वहीं तिल के तेल का भी वर्णन है। ये भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है और कोई समस्या नहीं है, ये चीज़ आप समझ लीजिए। समस्या सरसों के तेल में है जो कि मैंने आपको अभी बताया। रही बात कि अब दीपक जो दरवाजे पे आप दीपक रखेंगे वो क्यों रखते हैं आप, तो देखिए कहा जाता है शास्त्रों में कि घर के दरवाजे से आपकी सुख समृद्धि, रोग बीमारियां यानी अच्छी और बुरी दोनों चीज़ें घर के मुख्य द्वार से होकर ही आपके घर में प्रवेश करती हैं। तो संध्या के समय जैसा कि शास्त्रों में लिखा हुआ है कि माँ लक्ष्मी हमारे यहाँ हमारे घर में प्रवेश करती हैं, प्रवेश द्वार से, मुख्य द्वार से प्रवेश करती हैं, तो उनके स्वागत के स्वरूप देखिए दीपक जलाने का यही अर्थ है, आप इसको ध्यान दीजिए।
उनके स्वागत स्वरूप हम दीप प्रज्वलित कर उनका इंतज़ार करते हैं। इसलिए सूर्योदय होते ही होते हम अपने घर में दीप प्रज्वलित करें। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि समय क्या होना चाहिए, किस समय हम दीप प्रज्वलित करें। तो देखिए, बहुत सारे लोग ये भी करते हैं कि जैसे अंधेरा हो गया, रात हो गया, तब वो दीपक जलाते हैं। लेकिन जो हमारे धर्म ग्रंथ कहते हैं उसमें ये लिखा हुआ है कि जब सूर्योदय हो रहा होता है तो असली वही समय गोधूली बेला होती है जब श्री कृष्ण जी गैया चराकर आते थे। तो वही समय होता है कि जब आप अपने घर में दीपक प्रज्वलित करें, न कि अंधेरा होने का इंतज़ार करें। तो सही समय तो वही है जब गोधूली बेला कहा होता है। देखिए, गोधूली बेला कहा इसलिए जाता था कि जब श्री कृष्ण जी गैया चरा करके आते थे तो गायों के खुर से जब धूल निकलती थी तो इसलिए उसका नाम ही गोधूली बेला पड़ गया। तो ठीक उसी समय जलाएं, न कि दिन हो और न रात हो, संधि बेला हो कि रात हो रही हो और दिन समाप्त हो रहा हो, तो उस समय हमें अपने घर का दीपक जलाना चाहिए। कभी भी अंधेरा या रात्रि होने का इंतज़ार नहीं करना चाहिए। दूसरी चीज़, बाती किस प्रकार की रखें। तो देखिए, घर के मुख्य दरवाजे पे आप गोल बाती भी चला सकते हैं, लेकिन लंबी बाती जलाते हैं तो बहुत श्रेष्ठ होता है। देखिए, कुछ स्थानों पे आप गोल बाती जलाएं तो बहुत उचित होता है। जैसे कि भोलेनाथ के यहाँ बहुत लोग पूछते भी हैं कि किस प्रकार की बाती लगाएं, तो भोलेनाथ के मंदिर में जाएं या फिर घर पे उनकी पूजा पाठ आराधना करें तो गोल बाती काफ़ी श्रेष्ठ मानी जाती है। लेकिन देवी पूजा में यदि आप लंबी बाती का प्रयोग करते हैं तो वो और अधिक श्रेष्ठ मानी जाती है। विशेषकर जैसे दिवाली अभी अभी गई है या फिर जो भी देवी लक्ष्मी के लिए आप दीप लगाते हैं उसमें यदि लंबी वाली बाती लगाते हैं तो वो और श्रेष्ठ मानी जाती है। लंबी बाती का अर्थ हमारे शास्त्रों में बताया गया है कि वो सुख समृद्धि और लक्ष्मी देने वाली होती है, ऐश्वर्यदायिनी होती है। और गोल बाती मोक्षदायिनी होती है, वो भी लक्ष्मीदायिनी होती है, लेकिन मोक्षदायिनी होती है। तो जहाँ पे आप हमारे जो सांसारिक कामनाएं हैं उन्हें पूर्ण करने की बात होती है तो वहाँ गोल लंबी बाती का ही प्रयोग होता है। विशेषकर लक्ष्मी पूजा में आप लंबी बाती का प्रयोग कर सकते हैं। कोई आवश्यक नहीं है कि लंबी बाती नहीं है तो आपकी पूजा पूर्ण नहीं होगी, ये भी ध्यान रखिएगा। आप गोल बाती भी लगा सकते हैं। अब बारी आती है कि आप जो दीपक जलाएं उस दीपक को आप रखें किधर, दरवाजे के बाहर रखें या फिर दरवाजे के अंदर। देखिए, यदि आप दरवाजे के बाहर इस दीपक को रख पाते हैं तो बहुत उचित होगा। लेकिन जैसे कि दरवाजे के बाहर जगह नहीं है या फिर कभी-कभी लगता है कि दरवाजे के बाहर बहुत ज़्यादा हवा आ रही है ना, तो दिया जो है हमारा ठंडा हो सकता है। तो इस स्थिति में आप क्या कर सकते हैं कि दरवाजे के अंदर भी माँ लक्ष्मी के नाम का दीपक रखा जा सकता है। अंदर का मतलब कि बहुत अंदर नहीं, दरवाजे के थोड़ा सा अंदर, जैसे कि दरवाज़ा है और उसके मान लीजिए कि थोड़ा सा हट करके आप दीपक रखें, तब भी आपके मुख्य द्वार का दीपक ही माना जाएगा। कोई आवश्यक नहीं है कि घर के बाहर ही हम रखें, ये प्रश्न भी बहुत आता है।
दूसरी चीज़ कि कैसे हम जाने कि हमारा दाहिने या बाएँ तरफ़ क्या है, तो इस चीज़ को दाएँ रखे दिया या बाएँ रखे, तो उसको समझने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप अपने घर के बाहर खड़े हो जाइए। जो आपके घर का मुख्य दरवाज़ा है, चौखट है, दहलीज है, उसके बाहर खड़े हो जाएँ। खड़े होकर घर की तरफ अपने मुंह कर लें, दरवाजे की तरफ मुंह कर लें। अब दरवाजे की तरफ बाहर खड़े होकर मुंह कर लिया आपने, तो ये देखिए कि आपका दाहिना हाथ किधर है, तो जिधर आपका दाहिना हाथ पड़ता है बाहर खड़े होकर के, उधर ही आप प्रतिदिन दीपक रखें, वही श्रेष्ठ स्थान है। अब मतलब ये नहीं है कि आप घर के अंदर से रख रहे हैं तो घर के अंदर से आप दाहिनी तरफ रखें। यदि आप घर के अंदर हो करके और दीपक दाहिनी तरफ जलाने की कोशिश करेंगे तो वो आपके बाहर ही माना जाएगा। यानी मैं क्या आपको समझाना चाहती हूँ कि जो आपके घर का दीपक होगा वो आपका बाहर जो आपका एंट्रेंस है उससे बाहर की तरफ जो निकलने का स्थान है उससे माना जाएगा। इसलिए सबसे अच्छा यही है कि घर के बाहर खड़े होकर के घर की तरफ मुँह करके और दाहिने हाथ की तरफ दीपक जलाइए। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप समझ गए होंगे कि आपको कैसे देखना है। दूसरी चीज़ कि आपके घर में बहुत दिनों से आप कोशिश कर रहे हैं, बरकत नहीं हो रही, लक्ष्मी कृपा आपको प्राप्त नहीं हो पाती है, तो इसमें आप क्या करें, तो जो आप घर के मुख्य दरवाजे पे दीपक जलाते हैं उसको आप आटे का बना करके चौमुखी दीपक लगाना शुरू करें। दोस्तों, एक महीने चालीस दिन के अंदर अंदर आपको इसका बहुत सुंदर जो परिणाम होता है वो देखने को प्राप्त होने लगता है। तो इस प्रकार करके अपने जो दीपक जो जलाना है वो माँ लक्ष्मी के किसी मंत्र को जपते हुए चौमुखी दीपक जलाएं। और यदि सामान्य स्थिति है, ना तो धन की कमी है ना बहुत अधिक धन है, सामान्य सा चल रहा है, तो एक दीपक आप इस प्रकार से जला के देखिए, इससे भी माँ लक्ष्मी की कृपा जातक के ऊपर बरसती है। तो ये छोटी सी जानकारी कैसी लगी आप वीडियो में ज़रूर बताइएगा। और दूसरी चीज़ कि यदि चैनल पे आप नए नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि इसी प्रकार की जानकारियाँ आपको इस चैनल से प्राप्त होती हैं। तो उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको पसंद आएगी। धन्यवाद।